Hello friends, welcome to the my channel the nursing tab. आज की इस वीडियो में हम डायरिया को लेकर डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हम definition, causes, classification, clinical manifestation, diagnostic evaluation and treatment को लेकर बात करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं DEFINITION. डायरिया होता क्या है? Evacuation of liquid or watery stool frequently is known as diarrhea. Liquid और वाटरी स्टूल का बार बार, फ्रिक्वेंटली मीन्स होता है बार बार, बार बार इवैक्यूएट होना, पास आउट होना डायरिया कहलाता है। मतलब अगर दिन में मतलब तीन से ज़्यादा बार, तीन से चार बार अगर वाटरी स्टूल पास आउट हो रहा है तो इस कंडीशन को डायरिया कहते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं CAUSES, किस किस वजह से डायरिया होता है, इसके हम कारण देखते हैं। इंडाइजेशन, इंडाइजेशन मतलब अगर हमारा खाना जो पच नहीं पा रहा है तो ये हमें डायरिया कॉज करता है। जो भी हम फूड ले रहे हैं वो हमें डाइजेस्ट नहीं हो रहा है तो ये एक मेन कारण होता है डायरिया कॉज करने का। फूड एलर्जी, फूड एलर्जी किसी भी फूड से हमें अगर एलर्जी है तो वो फूड भी हम बार बार उसे इनटेक कर रहे हैं तो ये कंडीशन भी डायरिया को कॉज करेगी। Next, food poisoning. Food poisoning मतलब किसी भी, जैसे हम खाना खाते हैं तो उससे हमें, हम बासी खाना खा रहे हैं या फिर उसमें ऐसा होता है कि बहुत टाइम रखा हुआ खाना खाएं तो वो क्या करता है, वो फूड पॉइजनिंग को कॉज करता है, जिस वजह से डायरिया होता है। नेक्स्ट देखते हैं inflammatory bowel disease. Inflammatory bowel disease होती है, इसमें जो जीआई ट्रैक होता है हमारा, उसकी मतलब लाइनिंग में इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिस वजह से क्या होता है, जो लाइनिंग मतलब लेयर होती है वो वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है, इस वजह से वाटरी स्टूल बार बार पास आउट होता है जो डायरिया को कॉज करता है। इस वजह से इन्फ्लामेटरी बॉवल डिजीज़ की वजह से डायरिया हो सकता है। ये एक सिम्टम माना जाता है, डायरिया एक इन्फ्लामेटरी बॉवल डिजीज़ का सिम्टम माना जाता है। Certain medication, certain medication like laxative, laxative होती है जो कॉन्स्टिपेशन में ट्रीट करने के लिए दी जाती है। कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट करने के लिए ये मेडिसिन दी जाती है। इस वजह से क्या होता है, इस मेडिसिन का वर्क ये होता है कि जो स्टूल है, जो उसका टाइटनेस होती है उसको लूज़ करना। तो ज़्यादा लैक्सेटिव हम खाने से हमें डायरिया कॉज हो जाता है।
Next, metabolic and endocrine disease. Metabolic like इसमें डायबिटीज़ मेलाइटस, एंडोक्राइन डिजीज़, कोई भी हार्मोन्स का इम्बैलेंस हो जाना ये एक कारण होता है जो डायरिया को कॉज, डायरिया होता है इससे। बैक्टीरियल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी डायरिया हो सकता है। And viral infection, viral infection जैसे रोटा वायरस होता है, ये भी एक मेन कॉज होता है डायरिया को, ये कॉज करता है। Next, tension and stress. Tension और स्ट्रेस की वजह से भी डायरिया होता है। सडन ऐसा होता है कि अगर हम कुछ ऐसा सुनते हैं कि जिससे हमें स्ट्रेस या कोई टेंशन होती है तो टेंशन एंड स्ट्रेस, टेंशन और स्ट्रेस की वजह से भी डायरिया हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, acute and chronic. Acute, acute वो कंडीशन होती है जिसमें अगर चौदह से सात दिन के अंदर अगर ये वाटरी स्टूल की फ्रिक्वेंसी जो होती है वो कम हो जाती है, यानी नॉर्मल हो जाती है, तो इसे हम एक्यूट बोलेंगे, यानी शॉर्ट टर्म क्रॉनिक होता है, मतलब शॉर्ट टर्म डायरिया होता है जो कि सात से चौदह दिन के अंदर ट्रीट हो जाता है। क्रॉनिक, क्रॉनिक होता है more than two to three weeks, दो से तीन वीक से ज़्यादा अगर जो वाटरी स्टूल पास आउट हो रहा है उसकी फ्रिक्वेंसी भी ज़्यादा है, कम नहीं हो रही है, ट्रीट नहीं हो पा रही है, तो उसे हम क्रॉनिक बोलते हैं, क्रॉनिक डायरिया। नेक्स्ट हम देखते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, मतलब इसके साइन एंड सिम्टम क्या है, लक्षण जो डायरिया की वजह से हमें दिखते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसमें एब्डोमिनल पेन। अगर डायरिया होता है तो उसका जो मेन सिम्टम होता है वो एब्डोमिनल पेन होता है, जिसमें पेट में दर्द होता है। Next, excessive thirst. Excessive thirst होती है क्योंकि वाटर का जो लॉस हो रहा है बॉडी से, बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में वाटर बॉडी से लॉस हो रहा है, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा प्यास लगती है। नेक्स्ट, संकन आइज़। इसमें जो आइज़ होती हैं वो धंस जाती हैं क्योंकि जो भी इलेक्ट्रोलाइट्स या हमारी जो बॉडी की रिक्वायरमेंट है वो फुलफ़िल नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह बहुत ही ज़्यादा लॉस हो रहे हैं, इसी वजह से आई जो हमारी होती हैं धंस जाती हैं। And next, weight loss. Weight loss क्योंकि जो बॉडी में हमारा जो न्यूट्रिशन है वो प्रॉपर नहीं मतलब रुक हो पा रहा है हमारा, और लॉस अमाउंट जो लॉस ऑफ अमाउंट है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसलिए हमारा वेट लॉस भी होगा, फटीग थकावट भी होगी, जिस पेशेंट को भी डायरिया होगा उसे बहुत ज़्यादा थकावट होगी, वीकनेस भी बहुत ज़्यादा होगी, ड्राई स्किन, क्योंकि यहाँ पे डिहाइड्रेशन के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि वाटर बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में लॉस हो रहा है बॉडी से, इसलिए ड्राई स्किन हो जाएगी। नेक्स्ट, एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया होता है लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख ना लगना। इसमें क्या होगा, क्योंकि वो जो पेशेंट होता है बार बार स्टूल पास करने जाता है, उसकी अर्जेंसी होती है, तो इस वजह से उसे भूख भी कम लगती है, उसे खाने का मन नहीं करता। Next, painful spasm contraction of anal. इसमें जो एनल होगा उसमें बहुत ज़्यादा पेनफुल मतलब सेंसेशन होगा, क्योंकि उसकी जो बार बार फ्रिक्वेंसी हो रही है स्टूल पास पास आउट करने के लिए, इस वजह से मसल्स जो होती हैं उसमें कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा बार होगा, तो इस वजह से एनल के साइड जो मसल्स होती हैं उसमें बहुत ज़्यादा पेन होगा। नेक्स्ट, वाटरी स्टूल। हमने DIFINITION में भी देखा था डायरिया की कंडीशन में क्या होता है, वाटरी स्टूल पास आउट होता है। नेक्स्ट, ओलिगोयूरिया, ये लो यूरिन आउटपुट। इसमें क्या होता है, जो यूरिनेशन है वो कम हो जाती है, क्योंकि वाटर तो फीसेस के साथ में मतलब निकल रहा है, स्टूल के साथ, मतलब वाटरी स्टूल ही निकल रहा है, जिसकी वजह से क्या होता है, पानी की बॉडी में कमी हो जाती है, इसी वजह से यूरिन है वो उसकी जो लो यूरिन आउटपुट हो जाता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम देखते हैं DIAGNOSTIC EVALUATION। First one, blood test. Blood test हम इसलिए करते हैं ताकि हमें डिजीज़ का पहचान हो सके कि किस वजह से कौन सी ऐसी डिजीज़ हुई है जिस वजह से डायरिया हो रहा है, या फिर डायरिया मतलब किस बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या वायरल इन्फेक्शन है, जो भी हमें उससे ब्लड टेस्ट करने से हमें पता चल जाएगा। Next, stool examination. Stool examination same, मतलब हमें जो भी इन्फेक्शन होगा, वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा, उससे हमें पता चल जाएगा, फिर उसी तरह से हम उसको ट्रीट करेंगे। नेक्स्ट, एंडोस्कोपी। एंडोस्कोपी में क्या होता है, जो भी जीआई ट्रैक है उसका हम विजुअल एग्जामिनेशन कर सकते हैं। कोई भी अल्सर या इन्फ्लामेशन तो नहीं हुआ है जिस वजह से डायरिया कॉज हो रहा है, इस इससे हम देख सकते हैं। नेक्स्ट, बैरियम एनिमा। एनिमा क्या होता है? किसी भी सब्सटेंस को एनल के थ्रू इंसर्ट करना। तो बैरियम को इंसर्ट करते हैं एनिमा, उस उसे हम बैरियम एनिमा कहते हैं। इससे जो एरिया होता है जीआई ट्रैक का, कॉलन जो भी इंटेस्टाइनल पार्ट्स होते हैं, उसको क्लियरली इमेज हमें शो होती है, इसलिए हम बैरियम एनिमा भी इसमें कर सकते हैं। नेक्स्ट, मेडिकल MANAGEMENT. डायरिया में हम क्या क्या उसको मेडिसिन प्रोवाइड कराएंगे पेशेंट को, देखते हैं। First one is anti diarrhoeal. Anti diarrhoeal drug हम पेशेंट को देंगे, जिसमें आता है loperamide, metronidazole. Next, anti inflammatory drug. Anti inflammatory drug हम इसलिए देंगे क्योंकि मतलब कोई भी इन्फ्लामेशन की वजह से डायरिया हो रहा है, इसलिए हम इसे एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स भी देंगे एंड एंटीबायोटिक्स देंगे। नेक्स्ट, कोई भी मतलब एंटीबायोटिक्स इसलिए देंगे ताकि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो उस वजह से हम एंटीबायोटिक्स देंगे। Potassium IV supplements. IV supplements हम इसलिए देंगे क्योंकि पेशेंट में जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं बहुत ही ज़्यादा इम्बैलेंस हो गए होंगे, उसमें बहुत ज़्यादा लॉस हुआ है इलेक्ट्रोलाइट्स का, तो उसकी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए हम पोटेशियम आईवी सप्लीमेंट्स देंगे। Next, IV fluid and ORS. Same रहेगा इसमें भी कि जो भी हमारी इलेक्ट्रोलाइट्स जो हुए हैं इम्बैलेंस, उसको फुलफिल करेगा। ओआरएस में भी मतलब हम इसीलिए लेते हैं ताकि जो भी हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स हैं सोडियम पोटेशियम, उसकी रिक्वायरमेंट है जो हमारी बॉडी में फुलफिल हो सके।